नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, महान आचार्य शुक्रदेव ने अपनी नीति में मनुष्य को ऐसे छह कार्यों के बारे में बताया है जो उसे अपने परिवार के लोगों के साथ कभी नहीं करने चाहिए, नहीं तो ये उस परिवार के विनाश का कारण ही बन सकता है। दोस्तों, परिवार तभी सुखी रहता है जब परिवार के सभी लोग एक दूसरे पर विश्वास करते हो, एक दूसरे का आदर करते हो। किंतु अगर परिवार के सदस्य के बीच में मान सम्मान कम हो जाता है तो ऐसा परिवार टूट जाता है। कई बार मूर्ख पति पत्नी की बातों में आकर अपने माता पिता को कोसने लगता है अथवा कभी माता पिता की बातें सुनकर पत्नी पर अत्याचार करता है। ऐसे में परिवार का कोई भी सदस्य संतुष्ट कैसे रह सकता है? परिवार के प्रत्येक व्यक्ति को यह कोशिश करनी चाहिए कि अपनी बातों से कभी दूसरों को चोट ना पहुंचाए और ना ही कभी किसी को अपशब्द बोले। वाणी का प्रहार अत्यंत कष्टकारक होता है। ये सीधा मर्म स्थान पर जाकर ही चोट करता है, जिससे मन को पीड़ा होती है। इसलिए परिवार के बीच में शांति बनाए रखने के लिए सभी से मधुर बातें करें। अगर किसी से भूल हो जाए तो उसे क्षमा करे। तो आइए जान लेते हैं आचार्य शुक्रदेव क्या कहते हैं। पहली बात, छल कपट करना। दोस्तों, आज के कलयुग में छल कपट करना आम सी बात हो गई है। मनुष्य अपने परिवार के सदस्यों के साथ अकारण ही छल कपट करने लगता है, जिससे परिवार के बीच में दरारें पड़ने लगती है। एक उत्तम पुरुष को अथवा स्त्री को कभी छल कपट करना नहीं चाहिए, उसे केवल सत्य का ही स्वीकार कर लेना चाहिए। दूसरों के साथ छल कपट करने से मनुष्य की आत्मा को पीड़ा होती है, भले ही वह बाहर से आनंद प्राप्त करता हो। दूसरी बात, छिपकर परीक्षा लेना। कई बार हम ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जो हम पर हद से ज्यादा विश्वास करते हैं, जो सदा ही हमारे हितों के बारे में सोचते हैं। हम उन पर पूरी तरह विश्वास नहीं करते हैं और उनकी छिपकर परीक्षा लेते हैं या उन पर संदेह की दृष्टि रखते हैं। ऐसा करने वाले लोग कभी सुखी नहीं रह पाते। मनुष्य के जीवन में ऐसे कुछ ही लोग होते हैं जिन पर आंख मूंद कर भरोसा कर लेना चाहिए, तभी वो उनके मन को पूरी तरह से जीत सकते हैं। तीसरी बात, कटु भाषा का प्रयोग। अपने परिवार के व्यक्ति से अथवा किसी प्रिय व्यक्ति की अवहेलना अथवा उसे नीचा दिखाने का प्रयास कभी नहीं करना चाहिए। चाहे कितनी भी बड़ी भूल हो जाए, उस पर गुस्सा करना ठीक है, किंतु कटु वाक्य बोलना अनुचित है। जो बातें सीधी मर्म स्थान पर चोट करती है, ऐसे वाक्य कभी ना कहे अथवा उनके रूप रंगों को लेकर उनका अपमान कभी ना करे। चौथी बात, धन का लालच। शुक्राचार्य कहते हैं, मनुष्य को धन का संग्रह अवश्य करना चाहिए, किंतु जब अपना कोई प्रिय व्यक्ति मुसीबत में हो अथवा बीमार हो तो बिना देरी किए दोनों हाथों से धन को लुटा देना चाहिए। इसमें जरा सा भी संकोच नहीं करना चाहिए। धन तो बाद में भी कमाया जा सकता है, परंतु प्रिय व्यक्ति दोबारा नहीं मिलेगा। इसलिए धन का अधिक लालच अनर्थ का कारण बन सकता है।
पांचवी बात, दमन करना। अगर परिवार का कोई सदस्य आपका आदर करता है, आपकी हर आज्ञा का पालन करता है, तो उसका बार बार दमन कभी नहीं करना चाहिए, बल्कि स्वयं होकर उसकी सहायता करनी चाहिए। क्रूर मनुष्य में यह लक्षण होता है कि वह उसका आदर करने वालों का ही दमन करने लगता है। उसके मन में उनके लिए कोई भी दया भाव नहीं होता। ऐसा करना अनुचित है। इससे प्रेम और आदर और भी कम हो जाता है। छठी बात है स्वादिष्ट भोजन। मनुष्य को चाहिए कि सुंदर वस्त्र, स्वादिष्ट भोजन का आनंद स्वयं अकेले कभी नहीं लेना चाहिए। यह क्रूरता है। स्वादिष्ट भोजन का आनंद सभी को बांटने में है। सुंदर वस्त्र अपने प्रिय व्यक्ति के शरीर पर ही शोभा देते हैं। स्वयं सुंदर वस्त्र धारण करके प्रिय व्यक्ति को पुराने वस्त्रों में देखना अनिष्ट कारक है, इसलिए अपने प्रियजनों के साथ ऐसा कभी न करे। तो दोस्तों, ये थे वह छह कार्य जो मनुष्य को अपने परिवार के सदस्य के साथ कभी नहीं करने चाहिए। शुक्राचार्य की इस नीति पर आपकी राय कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसी आध्यात्मिक motivational video देख सकें। धन्यवाद।